हरे कृष्ण व्यूअर्स, मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे channel ShivShakti Divine Tarot पे। और आज हम देखेंगे कि जो हमारे व्यूअर्स Capricorn हैं, उनके जो पार्टनर्स हैं वो नेक्स्ट 15 डेज में उनके लिए क्या एक्शन ले सकते हैं। ओके व्यूअर्स, तो चलिए शुरू करते हैं। रीडिंग शुरू करने के पहले मैं आप सभी को बता दूं कि ये एक जनरल रीडिंग है, तो it may और may not resonate with all of you. Also ये आप अपने सन, मून, राइजिंग किसी भी साइन से देख सकते हो, जो भी आपके साथ सबसे ज्यादा रेजोनेट करता है। ओके व्यूअर्स, और ये एक टाइमलेस रीडिंग है ये वाली, तो आप ये जब भी देखोगे, जब भी ये वीडियो आपके सामने पॉपअप होता है तो नेक्स्ट 15 डेज के लिए आपके साथ रेजोनेट जरूर करेगा, या नेक्स्ट 15 डेज के लिए कुछ ना कुछ गाइडेंस जरूर होगी इस वीडियो में आपके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हरे कृष्णा, राधे राधे, जय शिव शक्ति, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। एंजल्स प्लीज गाइड करें कि मेरे जो व्यूअर्स Capricorn हैं, sun, moon, rising and Venus, उनके पार्टनर्स का nextaction क्या हो सकता है उनके लिए नेक्स्ट 15 डेज में। एंजल्स प्लीज गाइड करें। Okay, we have one card. Okay, underneath we have Queen of Wands. देखिए Capricorn, आपके जो पार्टनर्स हैं वो आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं with this Queen of Wands, जो कि, अ, एनर्जी ऑफ द डेक है। मैं आपको ये, अ, अश्योर कर सकती हूँ कि वो आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं, आपको बहुत ज़्यादा खूबसूरत मानते हैं, उनकी नज़रों में आप दुनिया के सबसे खूबसूरत लड़के या लड़की हो, ठीक है। और आपके पार्टनर्स खुद भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो सकते हैं, अगर लड़कियां हैं तो बहुत ही ज़्यादा, बहुत खूबसूरत आंखें, बहुत खूबसूरत, ठीक है। अब मैं बताऊं कि आपके पार्टनर्स क्या करने वाले हैं नेक्स्ट 15 डेज में, तो देखिए करियर को लेकर वो परेशान है। हो सकता है कि उनके बिजनेस में या करियर में सब कुछ सही चल रहा हो, लेकिन वो मुझे लग रहा है कि अभी किसी प्रोजेक्ट पे, या कुछ लोग गवर्नमेंट सर्विसेज की तैयारी करते हुए मुझे दिख रहे हैं, या किसी एग्जाम की तैयारी करते हुए मुझे दिख रहे हैं। आप जैसे रेजोनेट हो वैसे ले लेना, जैसे भी आपके पार्टनर की सिचुएशन है, या वो उन्होंने कोई प्रोजेक्ट अभी लिया हुआ है अगर वो वर्किंग है तो, और वो उसी पे काम कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ ये इस रिलेशनशिप पे भी काम करना चाहते हैं और नेक्स्ट 15 डेज में ये सोचेंगे बहुत ज़्यादा इस बारे में, ठीक है, बहुत ज़्यादा सोचेंगे। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आप लोग का लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है डिफरेंट सिटीज़ में, तो सोचेंगे क्या आपकी तरफ ट्रैवल करने का, ठीक है। तो इनकी एनर्जी अभी ये है कि ये करियर और आपके बीच बैलेंस बनाना चाह रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही कि करियर में हालत बहुत ख़राब है, करियर में he is working on something, ठीक है, मैं ये कह रही हूँ। बैकग्राउंड नॉइज के लिए माफ़ करें आप मुझे। और ये ना ट्रैवल करना चाह रहे हैं आपकी तरफ, ये सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं। मैं ये नहीं बोलूँगी कि बहुत ज़्यादा लव वाली वाइब्स हैं, नहीं, मुझे ये वो नहीं दिख रहा, लेकिन हाँ बैलेंस बनाने वाली वाइब्स हैं, क्योंकि ये इनका माइंड ना अभी ऑक्यूपाइड है बहुत ज़्यादा, लेकिन इतना ऑक्यूपाइड होते हुए भी Capricorn ये आपके लिए सोचेंगे। अब ये इस रिश्ते को एक नए पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, ठीक है। हो सकता है पहले इनको लगता हो कि ये काम के साथ नहीं मैनेज कर सकते हैं रिलेशनशिप, या कुछ भी, ये रिलेशनशिप नहीं चल सकता है, या किसी भी वजह से इनको लगता होगा कि नहीं you are not worth it, इनको लगता होगा नहीं कोई और है, लेकिन ना अब इनकी बुद्धि खुली है, इनको लग रहा है कि नहीं आप ही हो। लेकिन मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बहुत ज़्यादा रोमांटिक कुछ है, ठीक है, लेकिन इस रिलेशनशिप पे वर्क ऑन करना चाहते हैं और एक्शन लेंगे, वो आपसे बात करेंगे, ठीक है, बहुत रूड वे में बात करेंगे। हो सकता है कि आपको बताएं, अपनी व्यथा बताएं, क्योंकि ये हैं बहुत परेशान, बताएं कि यार मैं बहुत बिजी रहता हूँ, ऐसा वैसा कुछ, किसी भी तरीके का आएगा कम्युनिकेशन। और मुझे लग रहा है कि थोड़ा नेगेटिव कम्युनिकेशन आएगा, लेकिन आएगा ज़रूर, ठीक है। अब क्या है ना कि बंदा बहुत परेशान है और बंदा थोड़ा ईगो वाला है, और उसके अंदर ना वो स्केप्टिकल हुआ बैठा है कि भाई ये चल सकता है रिलेशनशिप कि नहीं चल सकता है, वैसी वाली बात है। तो मुझे लग रहा है कि अनकन्फेस्ड लव है दोनों में से एक की तरफ से, या अगर कन्फेशन है भी या रिलेशनशिप में थे भी तो थोड़ा बहुत ब्रेक है, या ऑन ऑफ सिचुएशन कुछ तो है, डिफरेंट सिटीज़ में कुछ भी ऐसा तो है, जैसा भी रेजोनेट करे अपने अकॉर्डिंग उसको वैसा लेना। आपकी तरफ आएंगे, ठीक है, कम्युनिकेट करेंगे आपसे, ट्रैवल करने का भी सोच रहे हैं, ठीक है। अब उस कम्युनिकेशन पे बेस्ड होगा कि वो ट्रैवल करेंगे कि नहीं करेंगे। तो अब आपको पोलाइटली बहुत प्यार से उनसे बात करनी, क्योंकि वो परेशान है किसी प्रोजेक्ट पे, किसी चीज़ पे, लेकिन साथ ही साथ अब इनको ये अकल आ गई है और 15 डेज में यही अकल इनको आई है, ये जो न्यू पर्सपेक्टिव से देखना शुरू किया है ना, वो इसलिए क्योंकि अब आपकी वर्थ पहचानी है और अब दोनों चीज़ों को ये बैलेंस करके चलना चाह रहे हैं, ठीक है। आपकी तरफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है। लव मुझे नहीं दिख रहा वैसा कि कोई बहुत ज़्यादा रोमांटिक फीलिंग्स है, और ये बंदा बहुत ईगो में बात करेगा, अभी भी ये आएगा ना तो बहुत ईगो एटीट्यूड में बात करेगा, और अंदर से भी ऐसा नहीं कि बहुत इमोशनल फील कर रहा है, वो अट्रैक्शन वाला पुल फील कर रहा है, not in a negative way, negative नहीं है, वो एक होता है ना इसको अंदर से फील हो रहा है, लेकिन ये इसका ना गट अलाउ नहीं कर रहा है कि हाँ ये हो सकती है, या मैं फुल फ्लेजेड रिलेशनशिप में चला ही जाऊँ या चली ही जाऊँ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा करियर ओरिएंटेड इंसान है, ठीक है। और ये रिलेशनशिप में भी जब आएगा ना, जब निभाने पे, तो ये बहुत निभाएगा। ये ऐसा है, बहुत हार्ड वर्किंग किस्म का इंसान है ये। ऐसा नहीं कि मटेरियलिस्टिक है, पैसा चाहिए और समथिंग, नहीं, हर चीज़ का बैलेंस बनाना चाहता है, ठीक है। तो बस यही बात है कि आ, मुझे लग रहा है तुला राशि का वो हो सकता है, साइंस यहाँ पे सारे हैं देखो, लेकिन मुझे लग रहा है तुला राशि का हो सकता है, बहुत ज़्यादा डोमिनेट करती हुई एनर्जी आई है तुला राशि की। बाकी एक्वेरियस भी है, जेमिनाई भी है, कैंसर भी है, पाइसिस भी है, स्कॉर्पियो है, यहाँ टॉरस वर्गो Capricorn है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, सारे साइंस है। जनरल रीडिंग है तो सारे साइंस ही होंगे, बट जिस भी साइन का आदमी है आपके साथ इन 15 डेज में वो बस बैलेंस बनाना चाहता है, ठीक है। कोई थर्ड पार्टी नहीं है, कुछ नहीं है, वो बस थोड़ा परेशान है और अभी ना उसको आपकी तरफ से एक मोटिवेशन चाहिए कि हाँ बैलेंस बना के हम चल सकते हैं, मैं वो मैच्योर इंसान हूँ। ये जो है ना आप में एक मैच्योर इंसान ढूंढ रहा है जो इसको समझे कि इसके लिए करियर भी इंपॉर्टेंट है, आप भी इंपॉर्टेंट हो, फैमिली भी इंपॉर्टेंट है, लाइफ का हर एस्पेक्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये आ रहा है आपकी तरफ, आपसे बात करेगा क्योंकि ये परेशान है। अब आपको दिखाना है इसको कि हाँ यू आर वर्थ इट, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी एनर्जी है, बात है, अट्रैक्शन बहुत होगा, अट्रैक्टिव पुल होगा। अगर ये आपकी तरफ, अ, ट्रैवल करके आते हैं तो अच्छी बातचीत होगी और, अ, आई कांटेक्ट होगा, सारी चीज़ें होंगी, अच्छी चीज़ें होंगी। लेकिन हाँ अभी इसके दिमाग में सिर्फ इतना है कि इसको बैलेंस बनाना है अपने लाइफ में, फैमिली, करियर, लव लाइफ, हर चीज़ में। तो आप देख लो आपके साथ कैसे रेजोनेट करते हैं। कम्युनिकेशन आ रही है, न्यू पर्सपेक्टिव से देख रहा है। अब आगे आपके हाथ में है कि आप रिलेशनशिप को कैसे आगे लेके जाते हो, क्योंकि ये सिर्फ 15 डेज की एनर्जी है, ठीक है, और एनर्जीज चेंज भी होती रहती है, तो अब आप अपना देख लेना। लेकिन हाँ पॉजिटिव एनर्जीज हैं और जहाँ भी स्टक फील कर रहे थे वहाँ से सामने आ रही है, क्लैरिटी दे रहे हैं आपको, ठीक है। अब किसी भी तरह की क्लैरिटी हो सकती है यार, कुछ केसेस में ऐसा हो सकता है कि वो आपको सीधे बोल देंगे देखो मैं करियर में बहुत बिजी हूँ या जो भी मेरी लाइफ सिचुएशन है, ये चीज़ें नहीं हो सकती है, तो वहाँ पे एक्सेप्ट करके मूव ऑन करना, ठीक है। और जहाँ पे ये सिर्फ फ्रेंडली वे में बात करें, बहुत ईगो में बात करेंगे, ठीक है, लेकिन अगर ये चीज़ें ना बोलें, हाई हेलो करें, तो समझ जाना कि इनके दिल में है कि बैलेंस बनाना चाहते हैं। तो पोलाइटली बात करना, मिलने की खुद से मत बोलना, जो इनके दिमाग में है वही रहने देना। अपनी तरफ से कुछ नहीं कि छोटा सा मैसेज किया तो तुमने एक बड़ा सा मैसेज कर दिया, चलो मिल लेते हैं, ऐसा नहीं। प्यार से बात करना, फ्रेंड्स की तरह बात करना, फिर देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन नेक्स्ट 15 डेज के लिए यही एनर्जी रहने वाली है, ठीक है। तो अगर ये आपके साथ रेजोनेट किया है तो do let me know in the comment section, okay. Like, share and subscribe. और अगर आप नए हो हमारे चैनल पे तो hit the subscribe button and बन जाएं ShivShakti Divine Tarot फैमिली का हिस्सा। और, अ, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय शिव शक्ति। अपना खूब सारा ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। Bye bye.